Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज है 2 january और 2 january से करंट अफेयर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में कवर करेंगे और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा और आप इस वीडियो की पीडीएफ टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही स्पेशल वीडियोस के लिए online study point 2.0 इसे भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। किस शहर में भारतीय इतिहास कांग्रेस यानी कि इंडियन हिस्ट्री कांग्रेस का 80वां सत्र आयोजित हुआ? तो इसका एडिशन आप ज़रूर याद रखिएगा और इसका आयोजन किया गया था कन्नूर में। और कन्नूर यह है कहाँ? तो यह स्थित है केरल में। अब यदि बात की जाए केरल की, तो यहाँ की राजधानी क्या है? तिरुअनंतपुरम। और तिरुअनंतपुरम में ही भारत का पहला स्पेस टेक पार्क खोला गया। साथ ही भारत की जो पहली नेत्रहीन महिला आईएएस है, नाम क्या है? प्रांजल पाटिल। इनकी नियुक्ति भी अभी हाल ही में तिरुअनंतपुरम में ही की गई। यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? तो पिनरई विजयन है मुख्यमंत्री और गवर्नर अभी हाल ही में बनाए गए हैं आरिफ मोहम्मद खान। अच्छा, केरल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो इनका नाम है एस मणि कुमार। और केरल में एक शहर है जिसका नाम क्या है? कोझिकोड। और कोझिकोड चर्चे में रहा है क्योंकि कोझिकोड में ही first international woman trade centre इसका आयोजन किया गया था। साथ ही सौर ऊर्जा से संचालित विश्व की पहली एयरपोर्ट यह कहाँ स्थित है? तो यह है कोचीन एयरपोर्ट, जो कि स्थित है केरल में ही। तो ये भी आप याद रखिएगा। एक और चीज़, एक प्रोडक्ट है जिसका नाम क्या है? मरियूर गुड़, जो कि केरल का ही प्रोडक्ट है, जिसे कुछ समय पहले ही जीआई टैग दिया गया था। एक और चीज़ कनेक्ट की जा सकती है, अभी कुछ समय पहले ही हेल्थ इंडेक्स जारी किया गया था। तो हेल्थ इंडेक्स और एजुकेशन क्वालिटी इंडेक्स, तो इन दोनों ही इंडेक्स में जो राज्य टॉप पर रहा था यह था केरल ही। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड रैपिड चेस चैंपियनशिप 2019 का आयोजन किस शहर में किया गया? तो इसका आयोजन किया गया मॉस्को में। और मॉस्को यह कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है रशिया में। अच्छा, यह वर्ल्ड रैपिड चेस चैंपियनशिप यह जीती किसने है? तो यदि बात की जाए महिला वर्ग की, तो यह जीती है कोनेरू हम्पी ने। और कोनेरू हम्पी जो कि भारतीय ग्रैंड मास्टर हैं और इन्होंने यह खिताब अपने नाम किया। बात की जाए यदि पुरुष वर्ग की, तो पुरुष वर्ग में यह खिताब अपने नाम किया है मैग्नस कार्लसन ने। और मैग्नस कार्लसन यह किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? यह बिलोंग करते हैं नॉर्वे से। और नॉर्वे से रिलेटेड आप लोगों को एक फैक्ट याद रखना है, आप लोगों ने एबल प्राइज़ का नाम ज़रूर सुना होगा, जिसे मैथ्स का नोबल कहा जाता है। और एबल प्राइज़ यह नॉर्वे गवर्नमेंट के द्वारा ही दिया जाता है। साथ ही अभी कुछ समय पहले ही ह्यूमन राइट्स इंडेक्स जारी किया गया था और ह्यूमन राइट्स इंडेक्स में जो नॉर्वे है यह टॉप पर रहा था। अच्छा, नॉर्वे तो रहा था टॉप पर, इंडिया की क्या रैंकिंग थी? तो इंडिया रहा था एक सौ उनतीसवें स्थान पर। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्री ने हवाई अड्डों पर यानी कि एयरपोर्ट्स पर C A C S and E B C A S इस परियोजना की शुरुआत की है? तो यह शुरुआत की गई है हरदीप सिंह पुरी के द्वारा। अच्छा, आप इस टर्म से क्या समझते हैं सी ए सी एस? तो यहाँ पर इसकी फुल फॉर्म बनती है। फुल फॉर्म है क्या? सेंट्रलाइज्ड एक्सेस कंट्रोल सिस्टम। और इस परियोजना का मुख्य उद्देश्य जो एयरपोर्ट्स है वहाँ पर ज़्यादा सुरक्षा और व्यापार को सरल बनाना है। और इसी पहल की शुरुआत की है हरदीप सिंह पुरी ने। अच्छा, हरदीप सिंह पुरी की यहाँ पर बात आई है तो इनके पास कौन सा मंत्रालय है? तो यह है मिनिस्टर ऑफ सिविल एविएशन। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो जो हरदीप सिंह पुरी है इन्होंने कुछ समय पहले ही एम हरियाली ऐप भी लॉन्च किया था। और एम हरियाली ऐप यह किस लिए था? तो यह पौधे लगाने से संबंधित था, यानी कि ग्रीनरी को बढ़ावा देने के लिए। और यह भी लॉन्च किया गया था हरदीप सिंह पुरी के द्वारा ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉमनवेल्थ गेम्स 2020 का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो इसका आयोजन किया जाएगा बर्मिंघम में। और बर्मिंघम यह है कहाँ? तो यह स्थित है इंग्लैंड में। और यहीं पर 2020 कॉमनवेल्थ गेम्स का आयोजन किया जाएगा। बात यहाँ पर आई है कॉमनवेल्थ गेम्स की, तो इसकी शुरुआत कब से हुई थी? 1930 से। और इसकी शुरुआत हुई कहाँ से थी? तो यह हुई थी हैमिल्टन, कनाडा से। और प्रत्येक चार साल के अंतराल में, यानी कि हर चार साल में इस प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है। अच्छा, एक चीज़ आप याद रखिएगा, 1930 से इस खेल की शुरुआत हुई थी, लेकिन भारत ने इस प्रतियोगिता में हिस्सा लेना कब से स्टार्ट किया था? तो भारत इस प्रतियोगिता का हिस्सा बना था 1934 से। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि कॉमनवेल्थ में गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो इनका नाम है मिल्खा सिंह। मिल्खा सिंह जिन्हें फ्लाइंग सिख के नाम से भी जाना जाता है, और इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम क्या है? The race of my life. तो ये सारी चीज़ें आप कनेक्ट करके याद रख सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने 2020 से महीने के पहले दिन को नो व्हीकल डे के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है? तो यह घोषणा भी हाल ही में की गई है राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा। अच्छा, आप इस टर्म से क्या समझते हैं, नो व्हीकल डे? तो यहाँ पर नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, यानी कि इस दिन किसी भी व्हीकल का यूज़ नहीं किया जाएगा। किस दिन? महीने के पहले दिन को। और इस योजना की शुरुआत की क्यों गई है? तो सड़क सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए और वाहनों से जो भी पॉल्यूशन होता है, इस पॉल्यूशन को कम करने के लिए इस अनोखी पहल की शुरुआत की है राजस्थान गवर्नमेंट ने। बात की यदि राजस्थान की, तो यहाँ की राजधानी क्या है? जयपुर। और जयपुर को ही हम पिंक सिटी के नाम से भी जानते हैं, जिसे अभी हाल ही में यूनेस्को के द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया है। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? तो मुख्यमंत्री का नाम है अशोक गहलोत। उप मुख्यमंत्री का नाम है सचिन पायलट। गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। और कुछ समय पहले ही राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश भी बनाए गए हैं। इनका नाम क्या है? इंद्रजीत मोहंती। तो आप याद रखिएगा। साथ ही यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो अभी हाल ही में राजस्थान ने ही जन सूचना पोर्टल लॉन्च किया है, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सीडीएस की नियुक्ति करने वाला भारत कौन सा देश बन गया है, यानी कि किस क्रम का देश बना है जिसने सीडीएस की नियुक्ति की है? तो यह बन गया है पांचवें क्रम का। इससे पहले चार देश है कौन-कौन से? अमेरिका, ब्रिटेन, चाइना और फ्रांस। और अब भारत बन गया है पांचवें क्रम का देश जिसने सीडीएस की नियुक्ति की है। अच्छा, यह सीडीएस है कौन? तो कल ही मैंने आप लोग बताया था, जो विपिन रावत जी हैं, ये अभी तक भारतीय सेना के अध्यक्ष थे विपिन रावत जी, लेकिन अब ये रिटायर हो चुके हैं और इनका स्थान लिया है मनोज मुकुंद नरवणे ने, यानी कि एम एम नरवणे ने। और जो विपिन रावत जी हैं यह बन गए हैं भारत के पहले सीडीएस, यानी कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ग्लोब सॉकर अवार्ड में बेस्ट फुटबॉलर किसे चुना गया है? और ये चुने गए हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो। और ऐसा छठवीं बार है जब क्रिस्टियानो रोनाल्डो को इस खिताब से सम्मानित किया गया है। अच्छा, यह किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? तो रोनाल्डो यह बिलोंग करते हैं पुर्तगाल से। ऑप्शन में आपको जितने भी नाम दिख रहे हैं सारे ही करंट से रिलेटेड है और सारे ही फुटबॉलर से रिलेटेड है। जैसे कि बात की जाए लियोनल मेसी की, तो लियोनल मेसी यह किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? यह बिलोंग करते हैं अर्जेंटीना से और इन्हें कुछ समय पहले ही बैलन डियोर खिताब से सम्मानित किया गया है। जोआओ फेलिक्स, तो यह भी बिलोंग करते हैं पुर्तगाल से और इनका नाम क्यों चर्चे में रहा है? क्योंकि अभी हाल ही में इन्हें गोल्डन बॉय अवार्ड से सम्मानित किया गया। और येरी मीना, तो यह कोलंबिया के स्टार फुटबॉलर हैं जिन्हें कुछ समय पहले ही हीरो मोटोकॉर्प ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था, तो ये भी आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा प्रथम ध्वज फहराने की छिहत्तरवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में समारोह का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन किया गया अंडमान और निकोबार में। यह क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा होगा, इसे मैं इजी लैंग्वेज में बता दूं। इसके पीछे की एक स्टोरी है। स्टोरी यह है कि 1943 में जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस थे, यह गए थे अंडमान निकोबार और यहाँ पर जाके इन्होंने भारतीय झंडा फहराया था, जिसके अभी हाल ही में कितने वर्ष पूरे हो गए हैं? छिहत्तर वर्ष। और इसी के मौके पर इस समारोह का आयोजन किया जा रहा है अंडमान निकोबार में। और मैंने एक फैक्ट भी आप लोगों को हमेशा ही बताया है, पिछले ही वर्ष जब इसके पचहत्तर वर्ष पूरे हुए थे और इसी पचहत्तर वर्ष पूरे होने के मौके पर जो केंद्र सरकार है इसने पचहत्तर रुपये का सिक्का भी जारी किया था। साथ ही अंडमान निकोबार के तीन द्वीपों के नाम भी बदले गए थे, जिसमें से जो एक द्वीप है रॉस द्वीप, इसका नाम बदल कर किया गया था नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार ने सभी दूरसंचार कंपनियों को किस नेटवर्क पर परीक्षण लेने के लिए स्पेक्ट्रम देने का फैसला किया है? और यह फैसला किया गया है 5G नेटवर्क पर, क्योंकि यह नेटवर्क अभी चर्चे में रहा है। मैंने आप लोगों को कई बार बताया है कि अब भारत में 5G आने वाला है और इसका ट्रायल कब से किया जाएगा? मार्च 2020 से। यह आप याद रखिएगा। आपसे क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा सकता है कि 5G लॉन्च करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? तो यह है साउथ कोरिया। और अभी हाल ही में यानी कि कुछ समय पहले ही चाइना ने भी 5G नेटवर्क को लॉन्च कर दिया है। अच्छा, भारत में 5G आएगा, इसकी घोषणा की किसने थी? हमारे जो आईटी मिनिस्टर हैं यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्टर रविशंकर प्रसाद, इन्होंने ही इसकी घोषणा की है। और इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी क्या है? पटना साहिब। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य अपना पहला हिम तेंदुआ सर्वेक्षण करने जा रहा है? तो यह करने जा रहा है उत्तराखंड। हिम तेंदुआ यानी कि स्नो लेपर्ड, इसकी जो संख्या है यह लगातार घटते जा रही है और इसी के लिए सर्वेक्षण करने की घोषणा की है उत्तराखंड गवर्नमेंट ने। बात की जाए यदि उत्तराखंड की तो राजधानी क्या है? देहरादून। और देहरादून में ही भारत का पहला हेलीकॉप्टर समिट आयोजित किया गया था। मुख्यमंत्री कौन है? त्रिवेंद्र सिंह रावत। गवर्नर कौन है? बेबी रानी मौर्य। हम बात कर रहे हैं हिम तेंदुआ की यानी कि स्नो लेपर्ड की। और हिम तेंदुआ दिवस यह भी हाल ही में मनाया गया था 23 अक्टूबर को। और इसी मौके पर जो प्रकाश जावड़ेकर जी हैं, इन्होंने हिम तेंदुआ की गणना के लिए पहला राष्ट्रीय प्रोटोकॉल भी लॉन्च किया था। तो ये भी आप याद रखिएगा।
कल मैंने आप लोगों से पूछा था, हाल ही में किस राज्य के द्वारा जल साथी कार्यक्रम शुरू किया गया? तो इसका राइट आंसर था ओडिशा। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री पद की शपथ किसने ली है? तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में डिटेलिंग के साथ लिखिएगा। एक और चीज़, कल मैं आप लोगों को Online Study Point की मास्टर ईयरली पीडीएफ के बारे में बता रही थी, तो एक चीज़ मैं बताना भूल गई कि इस पीडीएफ में कितने क्वेश्चंस कवर कराए गए हैं। मैंने आप सभी के कमेंट्स रीड किए और आप लोगों को बहुत कन्फ्यूज़न है, तो मैं आप लोगों को बता दूं, इस पीडीएफ में 1 जनवरी 2019 से लेकर के 31 दिसंबर 2019 तक के सेलेक्टेड, सेलेक्टेड नहीं सारे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यानी कि 1000 प्लस क्वेश्चन डिटेलिंग और एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ कवर कराए गए हैं टॉपिक वाइज। और ये टॉपिक मैंने आप लोगों को कल दिखाया भी था, टॉपिक वाइज 1000 एमसीक्यू फॉर्मेट में कवर कराए गए हैं और जो बाकी क्वेश्चन रह जाते हैं उन्हें वन लाइनर फॉर्मेट में 200 प्लस क्वेश्चन में कवर कराया गया है। यानी कि यह जो मास्टर करंट अफेयर की पीडीएफ है इसमें 1200 प्लस क्वेश्चन कवर हो जाते हैं आप लोगों के टॉपिक वाइज, जिसमें कि 1000 क्वेश्चन डिटेलिंग एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ और 200 क्वेश्चन वन लाइनर के साथ। एक चीज़ मैं आप लोग बता दूं, यदि आप लोग इस पीडीएफ को Download करते हैं, Download करने के बाद जब पेमेंट हो जाता है तो आप पेज से एग्जिट मत हुआ करिए। आप लोगों के सामने डाउनलोड नाउ का ऑप्शन आता है तो आप Download कर सकते हैं। इसके बाद भी यदि Download नहीं होता है तो इसके लिए परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। जिन जिन लोगों ने भी इस पीडीएफ को परचेस किया है और जिन्हें नहीं मिल पाई है उन्हें one by one online study point की तरफ से पीडीएफ सेंड किया जा रहा है, इसलिए बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आप लोग पसंद आया है। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर ज़रूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.